हेलो गाइस, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं मनु वर्मा आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, हमारे बहुत सारे भाई बहन परेशान हो रहे थे कि सर ctet से रिलेटेड कोई अपडेट हो तो बताइए। तो उन सभी भाई बहनों के लिए मैं एक बेहतरीन अपडेट लेकर आया हूं, जिसके बाद आप कंफर्म हो जाएंगे कि आपका एग्ज़ाम कब है और आप देख ही रहे होंगे उन सारी चीज़ों के लिए कि एग्ज़ाम कब है। ठीक है, तो बात करते हैं आज के टॉपिक पर। लेकिन दोस्तों उससे पहले यहाँ पर एक चीज़ याद रखना है, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे, आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है और शेयर कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ आज के टॉपिक की। तो आपने कई बार अपने सोशल मीडिया पर यानी कि फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इन सभी चीज़ों को मतलब कई जगह आपने देखा होगा कि आपकी परीक्षा की तिथि दिखाई जा रही होगी 15 सितंबर घोषित हो चुकी है। ये चीज़ आपके पास कई बार रिमाइंड हो होकर बार बार आपके पास आ रही होगी। लेकिन दोस्तों मैं आपके लिए बताना चाहूँगा, ऑफिशियली अभी ऐसा अपडेट नहीं है, लेकिन जो मेन अपडेट है वो क्या है वो मैं आपके लिए आगे बताता हूँ। ठीक है, लेकिन एक चीज़ और बात करते हैं यहाँ पर, आपने ये भी सुना है कि ctet 2020 यानी कि जुलाई और दिसंबर का आपका जो ctet है वो एक साथ होगा, क्या ये भी एक अपडेट है? तो यहाँ पर इस पर भी आज हम स्पष्ट तरीके से बात करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले यहाँ पर आपने एक ये देखा होगा जो आपका आज तक का है, लेकिन दोस्तों ये मैं आपके लिए बताना चाहूँगा ये आपका 100% फेक है, इसको आप तुरंत हटा दीजिए क्योंकि ये आपका फेक है दोस्तों, फेक है, ध्यान रखेंगे फेक है। ठीक है, इसको हटा देंगे क्योंकि ये फेक है, आपको बार-बार कह रहा हूँ। अब यहाँ पर बात करते हैं कि यदि आपका आप आपने देख लिया कि आपका जो दिया हुआ है कि 15 सितंबर के लिए एग्ज़ाम है, जब वो फेक है तो आपका एग्ज़ाम है कब? जब 15 सितंबर के लिए नहीं है तो कब है? तो यहाँ पर दोस्तों इस बारे में भी बात करते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ मैं आपके लिए दिखाना चाहूँगा। आप लोगों को सभी को पता है, यदि मैं बात करता हूँ उत्तर प्रदेश की, ठीक है, उत्तर प्रदेश एक इंडिया का राज्य है जो कि स्टेट लेवल पर एग्ज़ाम कराता है, लेकिन आपका ctet का एग्ज़ाम तो पूरे ऑल इंडिया लेवल पर होता है। ठीक है, तो अगर हम यूपी की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर देखते हैं कि 9 अगस्त को यूपी बीएड का एग्ज़ाम होना है। ठीक है, 9 अगस्त को यूपी बीएड का एग्ज़ाम होना है दोस्तों, और इस एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। एग्ज़ाम का जो सेंटर है कई लोगों का बहुत दूर दूर पड़ा हुआ है, 900 किलोमीटर दूर तक इसका सेंटर पड़ा हुआ है, जो कि एक बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन है। ठीक है, यहाँ पर अगले एग्ज़ाम की बात करते हैं तो 16 अगस्त के लिए बीईओ यानी कि यूपी बीईओ का एग्ज़ाम है दोस्तों, और इस एग्ज़ाम को हटाने के लिए जो हमारे कैंडिडेट्स हैं उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर रखी है कि सर यहाँ पर स्थिति बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है, एग्ज़ाम देने की कंडीशन में लोग नहीं हैं। आप देख ही रहे हैं कि पर डे आज का जो टारगेट है, कल का आपने देखा है कोरोना का जो टारगेट है वो बासठ हज़ार लगभग आया है। तो ऐसी स्थिति में एग्ज़ाम कराना बहुत मुश्किल है। लेकिन यदि दोस्तों ये एग्ज़ाम आपका 9 अगस्त को यूपी बीएड का एग्ज़ाम हो जाता है, ये तो होना ही होना है, क्योंकि इसमें क्या है दोस्तों, किसी भी प्रकार की रोकथाम नहीं है, पूरी व्यवस्था हो चुकी है, एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं, दो तीन दिन बचे हुए हैं एग्ज़ाम के लिए, तो ये तो होना ही होना है। और 16 अगस्त के लिए यदि बीईओ का एग्ज़ाम हो जाता है तो दोस्तों आपका जो एग्ज़ाम है ना ctet का, वो सितंबर में होने की पूर्ण संभावना हो जाती है दोस्तों, ठीक है, सितंबर में होने की पूर्ण संभावना हो जाती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। लेकिन यदि किसी कारणवश आपका एग्ज़ाम सितंबर में नहीं होता, यानी कि सितंबर में नहीं होता, तो आपका एग्ज़ाम दोस्तों एक ही बार होगा, ठीक है, क्योंकि उतना समय नहीं बचेगा कि जो एनसीईआरटी है वो एग्ज़ाम को दो बार करा पाए, इतना समय उसके पास नहीं होगा। तो ध्यान रखें, अगर, अगर सितंबर में आपका एग्ज़ाम नहीं होता, जुलाई ctet जुलाई वाला, तो आपका एग्ज़ाम साल में एक ही बार होगा, यानी कि 2020 में एक ही बार एग्ज़ाम होगा यदि ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी, और यदि आपको, मुझे लगता है कि आपके जो भी सवाल होंगे पूरे हो चुके होंगे, यदि आपके मन में फिर भी कोई सवाल है तो आप कमेंट कर दीजिए, आपको प्रत्येक सवाल का जवाब मिलेगा। और आपको दोस्तों क्या लगता है कि आपका एग्ज़ाम कब हो सकता है, 15 सितंबर के लिए हो सकता है क्या, ऐसा अनाउंसमेंट हो सकता है आगे, या फिर आपका एग्ज़ाम एक ही साल में, मतलब 2020 में एक ही बार होगा? तो आपको क्या लगता है, आप भी अपनी राय ज़रूर रखें दोस्तों, और आपकी जो भी राय होगी हम एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं दोस्तों। और दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, भाइयों के साथ, क्योंकि उनके लिए भी अपडेट देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो, ठीक है। और बेल आइकन यानी कि घंटी वाले बटन को दबा दीजिए, इससे कि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा, क्योंकि आपको पता है यहाँ होती है बेहतर तरीके से पढ़ाई, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और तैयारी करते रहिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए बाय बाय दोस्तों।